तो ishq ho hi gya, भाग 7। राधा अपने कमरे में आई और तेजी से दरवाज़ा खोली तो अंतिम हड़बड़ाकर मुड़ गया। वो अपने कपड़े बदल रहा था और शर्ट ही निकाला था कि राधा कमरे में आ धमकी। माफ़ माफ़ कीजिए, हम अभी चले जाते हैं। अंतिम जल्दी से कपड़े लिए बाथरूम में चला गया। राधा अपने आंसुओं को पोंछ कर बैठी अंतिम का इंतज़ार करने लगी। अंतिम बाहर आया तो अपने टी शर्ट और लोअर में था। वो राधा को देख बाहर जाने लगा क्योंकि उसे याद था राधा उसे खुद से दूर रहने को बोली थी। वो जा पाता कि राधा आकर पीछे से उसका हाथ पकड़ ली। अंतिम बिना मुड़े पूछा, आपको कुछ चाहिए राधा जी? मेरे साथ आओ। राधा अंतिम का हाथ पकड़े अपने साथ बिस्तर पर ले आई और बिठाकर टावल से उसके गीले बाल पोंछने लगी। तो अंतिम रोकते हुए बोला, हम कर लेंगे राधा जी। मुझे करने दो, वरना तुम ऐसे ही बीमार पड़ जाओगे। राधा उसे डांट लगाती हुई बोली। अंतिम खामोशी से बैठा रहा। राधा बाल पोंछ कर बाहर गई, लेकिन जाने के पहले अंतिम को वहीं कमरे में रहने का ऑर्डर देती गई। अंतिम उस टावल को पकड़े ही सोचने लगा कि कितने सालों बाद कोई उसका इस तरह ख्याल किया। थोड़ी देर में राधा हाथ में गर्मा गर्म चाय ले आई और अंतिम को पकड़ाई। अंतिम उस चाय के कप को देखा और फिर राधा को। राधा मुस्कुराती हुई बोली, तुम्हारे लिए ही है। अंतिम मासूमियत से चाय पीने लगा। कहीं ना कहीं उसके अंदर का दफन बच्चा आज भी प्यार की तलाश में अंतिम की आंखों में झांकता है। अंतिम अपना सिर हामी में हिलाकर खामोशी से चाय की प्याली को थाम लिया। अंतिम चुपचाप चाय पी रहा था और राधा उसे देख रही थी। धन्यवाद राधा जी, हम अगली बार ध्यान रखेंगे कि हमारी वजह से आपको तकलीफ़ नहीं हो। अंतिम नज़रें झुकाए कहा। राधा उसकी बात से मायूस हुई। तकलीफ़ तो मेरी वजह से तुम्हें हुई, ना जाने क्या क्या बोल गई मैं तुम्हें। वैसे भी मुझे तकलीफ़ नहीं देते तुम, बल्कि इसे ख्याल रखना कहते हैं। अंतिम के चेहरे को ऊपर कर, अपना ख्याल रखा करो। तुम्हें मालूम है, जब एक पत्नी अपने पति की हालत बुरी देखती है तब उसे भी दर्द होता है। लेकिन यहाँ कोई पति पत्नी नहीं, आप सिर्फ एक मजबूरी के रिश्ते में बंधी हैं और हमारा का है ना तब फ़र्क पड़ता था और ना आप। हम आपसे यही उम्मीद रखेंगे, ना आप हमसे कोई उम्मीद रखेंगी पति पत्नी के रिश्ते की और ना हम आपसे। हाँ, आज साथ हैं, कल का कुछ पता नहीं। हम नहीं चाहते कल को हमें कुछ हो जाए तो ज़िंदगी भर आपके ऊपर कोई बोझ हो।
अंतिम कहकर चाय की प्याली रखने जाने लगा। तब तक राधा उसे रोकी। लेकिन एक दोस्त बनकर भी तो रह सकते हैं। दोस्त? अंतिम अनंत उदासी भरे भाव से कहा, ज़िंदगी में जिसे दोस्त माना, वो हमसे दूर चले गए। अब हिम्मत ना ही दोस्ती की। राधा झट से अपनी जगह से उठी और अंतिम के सामने आ खड़ी हुई। कोशिश करके देखो, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। और अपना हाथ आगे बढ़ा दी हाथ मिलाने को। अंतिम बड़े हैरत से उसके हाथ की ओर देखा। अर्थ के जाने के बाद आज पहली बार कोई उसके आगे से हाथ खींचा नहीं, बल्कि बढ़ाया था। देख क्या रहे दुबे जी, हाथ मिला लो, दोस्ती में इतनी भी बुरी नहीं। राधा मुस्कुराई। वहीं अंतिम हैरत से उसकी ओर देखा। दुबे जी? हाँ, अब सब मुझे टोक रहे थे कि अपने पति को नाम से नहीं बुलाते तो अब से मैं तुम्हें दुबे जी बुलाऊंगी। राधा बोलते ही अंतिम के हाथ से चाय का प्याला ले ली और झट से हाथ मिला ली। अंतिम उसे बस आश्चर्य से देखता रहा और राधा चाय का प्याला लिए कमरे से बाहर निकल गई। शायद दोस्ती से ही सही मैं तुम्हें थोड़ी खुशी दे सकूं दुबे जी। राधा कमरे के बंद दरवाजे की ओर देख खुशी से बोली, बाकी कोई हो ना हो, हमारे भोले भंडारी तो हैं ही सबकी रक्षा करने के लिए। राधा जैसे ही बोली, अचानक से घर के बाहर बने मंदिर से घंटियों की आवाज़ें आने लगी और राधा नीचे चली गई काम में मदद करने। रात के 7 बजने वाले थे और घर के आंगन में सभी सदस्य सिवाय राधा और अंतिम के मौजूद थे, क्योंकि अंतिम इस वक्त छत पर खड़ा सामने घाट पर हो रही गंगा आरती की तैयारी देख रहा था और राधा कमरे में बैठी सोच रही थी कैसे वो अंतिम से और खुलकर बात कर सकती है। तभी उसे नीचे से सुनंदा भाभी की आवाज़ आई, अरे ओ छोटी, ऐसी क्या पति में लीन हुई कि सुध-बुध ही नहीं रही, घर वाले नीचे हैं। राधा जल्दी से कमरे से बाहर आई और अपने सिर पर पल्लू रखते हुए सबके पास पहुंची। क्या हुआ दीदी? कुछ नहीं बहू, हम सब गंगा जी का आरती देखने जा रहे थे, तुम भी तैयार हो जाओ। चाची जी राधा से बोली। ठीक है, मैं इन्हें भी कह देती हूँ, कहकर राधा मुड़ने लगी। तब तक पुष्कर भैया बोल पड़े, वो जाकर क्या करेगा, यही रहने दो, घर का ख्याल रखेगा। राधा के कदम इतना सुनते ही रुक गए और वो बोलते हुए मुड़ी, तब मैं भी यहीं रुकूंगी।
तुम यहाँ रुक कर क्या करोगी? सुनंदा भाभी अपनी भौवें उठाए पूछी तो राधा सीधे उनकी आंखों में देख जवाब दी, घर का ख्याल रखूँगी। जब वो यहाँ रहकर घर का ख्याल रखेंगे तब मैं कैसे घूम सकती हूँ? कहकर राधा वापस सीढ़ियों से ऊपर चली गई। जहाँ सभी उसे मुंह खोले जाते देख रहे थे, वहीं चाची जी और शुभ उसकी बात सुन खुशी से मुस्कुरा उठे। कुछ देर में सभी गंगा आरती के लिए निकल गए। आज रविवार था तो भीड़ गली से ही शुरू हो गई। हर ओर गंगा मैया की आरती देखने के इच्छुक श्रद्धालु उमड़ पड़े। भीड़ इतनी कि कदम ना रख पाए और सुकून इतना कि वो भीड़ भी तकलीफ ना दे पाए। जहाँ पूरा बनारस ही गंगा आरती में मगन था, वहीं अंधेरी रात में अपने छत पर खड़ा अंतिम बिना किसी और सोच के मुस्कुराते हुए गंगा आरती देख रहा था। बचपन से ही उसे गंगा आरती बहुत पसंद थी। जब उसके रिश्ते इतने ज़्यादा नहीं बिगड़े थे, तब हमेशा अपने पिताजी और भैया के साथ जाया करता था और वहीं दूसरी गली से उसके खास साथी भी आते थे, जो रिश्ते में अंतिम के चाचा लगते थे। उन्हीं के साथ अंतिम हमेशा गंगा आरती देखने के बाद गंगा जी में बहते मिट्टी के दियों की अलग अलग आकृति देख खुश होता, जो हमेशा ही उसे तारों की याद दिलाते थे। आज घाट पर हमेशा की तरह ही श्रद्धालुओं की भीड़ थी, लेकिन शायद अब भी एक जगह खाली थी। अंतिम छत से गंगा आरती देखते देखते मुस्कुराकर अपनी आंखें बंद किया ही था, तभी इसके कानों में राधा की आवाज़ आई। आज पहली बार मालूम चला दुबे जी मुस्कुराते भी हैं। उसकी आवाज़ सुनते ही अंतिम आश्चर्य से उसकी ओर देखते हुए मुड़ा। आप गई नहीं राधा जी? राधा चेहरे पर हल्की मुस्कान लिए अंतिम के ठीक बगल में आकर खड़ी हुई। नहीं। क्यों? वो क्या है ना, हर क्यों का जवाब नहीं होता है। कभी कभी ज़िंदगी के कुछ अच्छे पल को जीने के लिए सबसे दूर होना पड़ता है। राधा बोली, आज हवाएं कुछ तेज़ बह रही थी तो उसके जुल्फ इर्द गिर्द उड़ रहे थे, जिससे वो बीच बीच में अपने हाथों से संवार रही थी। मतलब आज तक इतनी दूर से गंगा आरती देखी नहीं तो कोई आइडिया नहीं है। अंतिम की ओर देख। तुम ही बताओ क्या करूं? हम आरती नहीं देखते राधा जी, हम तो कुछ यादों को महसूस करते हैं जो हमारे अपनों से जुड़ी हैं। बस आंखें बंद कर लीजिए और दूर से आते मंत्रों, तालियों और शंखनाद की आवाज़ों को अपने भीतर समाकर लाती हवा को महसूस कीजिए।
अंतिम की बात मान राधा अपनी आंखें बंद कर ली और अंतिम भी। दोनों हर शख्स से विरक्त होकर उन हवाओं और आवाज़ों को महसूस कर रहे थे। राधा को तो वो बहती हवाएं अब खुद गंगा मैया की बहती शीतल लहरों सा प्रतीत हो रही थी, जिसके साथ दोनों की गंगा आरती यूं ही बिना कुछ बोले लेकिन सब कुछ महसूस करके बीती। तो हेलो हेलो हेलो, क्या करूं, एक एक राइटर हूँ, एक स्टूडेंट हूँ और साथ में मुझे ऑडियो भी बनानी पड़ती है सिर्फ आप लोग के लिए, तो थोड़ा लेट हो जाता है, लेकिन रोज़ कहानी के पार्ट देने की कोशिश में आज ये पहला दिन है। उम्मीद करती हूँ आपको कहानी पसंद आएगी। ऐसे ही इसको पसंद करते रहिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आज का पार्ट कैसा लगा। मिलते हैं अगले पार्ट के साथ।